माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा एक योजना चलाई जाती है, पीएम सूर्य घर muft bijli yojana. इस योजना के तहत सरकार आपको सोलर रूफटॉप लगवाने के लिए अच्छी खासी सब्सिडी राशि देती है, जो अठहत्तर हज़ार रुपये तक आपकी होने वाली है। इससे होगा ये कि आपके घर पर जो solar panel होता है वो लगवाया जाएगा। उस solar panel से जो भी आप आप अपने घर में जो बिजली का उत्पाद करते हैं वो सारा काम उसी solar panel से होगा। और इसमें बेनिफिट ये है, सरकार ये फैसिलिटी दे रही है कि मान लीजिए आपकी बिजली का पर डे का खपत अगर पाँच ही यूनिट है और solar panel से पर डे आपको 10 यूनिट मिल रहा, तो 5 यूनिट आप जो है सरकार को पर डे बेच भी सकते हैं और इसकी जो राशि होगी सरकार आपको देगी, अच्छी खासी राशि आप उससे कमा भी सकते हैं। तो आइए समझते हैं इसके लिए अप्लाई कैसे करना है। स्टेप बाय स्टेप में सभी प्रोसेस आपको इस video में बताऊंगा, कितना खर्च लगेंगे, कितना सब्सिडी मिलेंगे, तमाम जानकारी मैं आपको बताऊंगा। video अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चाहते हैं इस प्रकार की लगातार अपडेट आपको मिलती रहे तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब करेंगे ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलते हैं, स्टेप बाय स्टेप बताते हैं पीएम सूर्य घर muft bijli yojana के लिए आवेदन कैसे करना है।
PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana के लिए आवेदन करने के लिए आपको आना होगा P M Surya Ghar dot G O V dot in के ऑफिशियल Website पर। इसका मैं डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। OnlineUpdateSTM dot in के Website पर भी आकर पूरी जानकारी इसके बारे में आप समझ सकते हैं कि इस योजना से आपको क्या बेनिफिट मिलेंगे, इसके लिए आपकी पात्रता क्या होनी चाहिए, इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको लगते हैं उसके बारे में बताई गई है। आप यहाँ से तमाम जानकारी देख लेंगे। इम्पोर्टेंट लिंक में ही ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिलता है, जिस पर क्लिक करेंगे आप पीएम सूर्य घर muft bijli yojana के Website पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद देखेंगे क्विक लिंक वाले सेक्शन में आपको एक ऑप्शन मिलता है अप्लाई फॉर रूफटॉप सोलर, जिस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद देखेंगे एक ऑप्शन मिलता है रजिस्टर का और एक लॉगिन का, या यहाँ पर भी मिलता है रजिस्टर हेयर का, जिस पर आपको क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन करने के सभी स्टेप यहाँ पर भी बताए गए हैं। आपको सबसे पहला काम करना है, आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आप अपना स्टेट का नाम चयन करेंगे। जो भी आपका जिला पड़ता है जिला का नाम यहाँ से चयन करेंगे। आपके एरिया में जो भी इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी होंगे जो बिजली पहुंचाती है उनका नाम यहाँ पर मिलेगा, आप उससे सेलेक्ट करेंगे जो आपके घर तक बिजली पहुंचाती है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना कंज्यूमर नंबर देना है जो कि आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल पे मिल जाएंगे। बाकी कैप्चा कोड को फिल करना है, नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे जिनके भी नाम से इलेक्ट्रिसिटी जो कनेक्शन है रजिस्टर होगा उनका नाम देखने को मिलता है। अब आपको प्रोसीड वाले विकल्प पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना है, जो भी नंबर आप देना चाहते हैं अवेलेबल हो वो नंबर देकर click here to send mobile OTP in SMS वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे।
आपके नंबर पर OTP जाएगा, उससे फिल करेंगे। ईमेल आईडी देना चाहे तो दे सकते हैं। उसके बाद कैप्चा कोड जो मिलेगा उससे फिल करना है, सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर बोला जाता है कि आप श्योर है सबमिट करना चाहते हैं, आप ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया कंप्लीट होता है। लॉगिन करने के लिए लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करना है। आपको अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर देना है, बाकी कैप्चा कोड को फिल करना है, नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। लॉगिन करते ही आपके सामने इस प्रकार एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड का, जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा आपको वेट करना है। इस प्रकार देखेंगे apply for rooftop solar installation वाला फॉर्म खुलता है, जिसमें सबसे पहले आपको अप्लीकेंट का डिटेल भरना है, जो उनके इलेक्ट्रिसिटी बिल पे जिस अकॉर्डिंग नाम होगा उस अकॉर्डिंग नाम बताएंगे। उनका जो भी कैटेगरी होगा कैटेगरी आपको यहाँ पर बतानी है। साथ ही साथ आप जहाँ ये सोलर रूफटॉप इंस्टॉलेशन करवाना चाहते हैं वो एड्रेस यहाँ पर आपको बताना है। जिस भी अकॉर्डिंग एड्रेस हो वो बताएंगे। एड्रेस टू में यहाँ पर बताएंगे, विलेज बताएंगे, सिटी बताएंगे, डिस्ट्रिक्ट बताएंगे, स्टेट और पिन कोड बताना है। नीचे आप आएंगे, यहाँ पर देखेंगे इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी का जो डिटेल है वो यहाँ पर देखने को मिलता है। बाकी कुछ जानकारी यहाँ पर पूछी जाती है, जैसे उनका जो भी कंपनी का डिवीज़न होगा आपको डिवीज़न यहाँ से चयन करना है, उसका सब डिवीज़न जो भी होगा आपको यहाँ से बताना है। आपका घर का जो है भार कितना है वो आपको बिल पर ही मिल जाता है, वही जानकारी यहाँ पर भी पूछी जाती है कितने वाट का है। जैसे एक किलो वाट हमने देखा तो एक किलो वाट बता, आपका जो भी हो आप बताएंगे। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आप चाहे तो अपडेट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर देखिए सोलर रूफटॉप की डिटेल आपसे पूछी जाती है कि आप जो है किस प्रकार की जो है रेसिडेंशियल कैटेगरी में आते हैं। एक रेसिडेंशियल है, एक रेसिडेंशियल वेलफेयर एसोसिएशन है। तो आप खुद का ही लगा रहे हैं अपने घर पर तो रेसिडेंशियल ही चुनेंगे। Click here for rooftop calculator वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, जिसमें आपको अपना स्टेट बतानी है, साथ ही साथ जो भी आपकी कैटेगरी होगी वो कैटेगरी आप यहाँ से चुनेंगे। आपका एवरेज जो मंथली बिल है वो कितना आता है वो आप यहाँ से बताएंगे। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है। अब आपके जो भी एरिया है वो स्क्वायर मीटर में है या स्क्वायर फीट में है वो बताएंगे, कितने स्क्वायर फीट में है वो जानकारी आप यहाँ पर देंगे। आप इस solar panel को लगवाने के लिए अभी आप कितना पैसा उसमें निवेश करना चाहते हैं वो जानकारी आप यहाँ पर दे सकते हैं। उसके बाद आपको बताना है कि आपकी जो रिक्वायरमेंट है solar panel के वो कितने वाट वाला का है। अगर आपको एक किलो वाट का है तो आप एक किलो वाट बताएं। जो भी लोड हो लोड के हिसाब से आप देख लेंगे। बाकी आपके जो घर के इलेक्ट्रिसिटी बिल पर ये पता चलेगा कि आपके घर का क्या लोड है वो आप बताएंगे। किलो वाट में पूछा गया, वो बताने के बाद एक ऑप्शन कैलकुलेट का मिलेगा जिस पर आपको क्लिक करना है। बाकी इन, इनके द्वारा बता दिया जाता है आपके स्क्वायर फीट के अनुसार। जैसे कि हमने एक हज़ार स्क्वायर फीट डाला था तो यहाँ पर ये बता रहा है कि यहाँ पर solar panel को लगवाने में आपको अप्रॉक्स चार लाख रुपए खर्चा होगी, जिसमें अठहत्तर हज़ार रुपये सब्सिडी मिलेगी, तीन लाख बाईस हज़ार रुपये आपको खुद से लगाना होगा। तो ये बड़ा स्क्वायर फीट एरिया है, इसलिए अगर मान लीजिए आपका स्क्वायर फीट एरिया जो है कम है, जैसे तीस स्क्वायर फीट में आपका घर है तो आपको एक किलो वाट का सोलर पैनल लगवानी चाहिए। बाकी दो किलो वाट का अगर आप लगवाना चाहते हैं तो यहाँ पर खर्चा बताता है, जैसे दो किलो वाट का लगाएंगे तो एक लाख रुपये खर्चा है, साठ हज़ार रुपये सब्सिडी मिल जाएगी, चालीस हज़ार रुपये आपको खुद से लगाना होगा। एक किलो वाट अगर लगवाते हैं तो पचास हज़ार खर्चा है, तीस हज़ार रुपये सब्सिडी है, बीस हज़ार रुपये आपको खुद से लगाना होगा। बाकी ये कितने एरिया कवर करेगी उसके बारे में बता रहा है और कितने जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगी पर डे में वो आपको बता रहा है कि 4.32 किलोवाट पर डे ये आपको इलेक्ट्रिसिटी देगी और 1576 किलोवाट जो है महीने में आपको आ, साल में देगी। उसके बाद इससे कितने बजट होंगे आपके वो भी बताया गया। साल में आप जो है सैंतालीस सौ तीस रुपये तक इससे बचा सकते हैं। तो ये एक कैलकुलेटर है जहाँ से आपको आइडिया लगता है कि आपको किस प्रकार की जो है आ, सोलर पैनल की आवश्यकता है, आपके स्क्वायर फीट के अकॉर्डिंग कितना खर्चा होगा वो जानकारी यहाँ से ले सकते हैं। अब यहाँ पर पूछी गई है कि सोलर पैनल जो आपको लगवाना है कितने कैपेसिटी वाला लगवाना है किलोवाट में। जैसे हमको एक किलोवाट का लगाना तो एक किलोवाट बताएंगे। अगर आपके घर में पहले से ही कोई सोलर पैनल अगर इंस्टॉल है तो आप बता सकते हैं कि कितने किलोवाट का इंस्टॉल है, नहीं है तो इस जानकारी को आप छोड़ सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो है लैटिट्यूड लैंगिट्यूड पूछा गया है, इसमें आपको अपना लोकेशन फाइंड करना होगा। तो जिस भी पैलेस पर आप रहते हैं यहाँ पर क्या करेंगे, यूज करेंट लोकेशन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से अगर आप अलाउ करते हैं तो ऑटोमेटिक आपका करेंट लोकेशन जो है ये फाइंड कर लेता है। अब यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, जूम इन जूम आउट कर कर आप अपना जो रियल लोकेशन है उसको आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और एक ऑप्शन मिलता है सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना इलेक्ट्रिसिटी जो बिल है लास्ट छः महीने में से कोई भी आप एक महीना का यहाँ से अपलोड करेंगे, चूज कर कर यहाँ से अपलोड कर देंगे। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा सेव का, जिस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है सेव का, जिस पर क्लिक करेंगे और एक ऑप्शन मिलता है फाइनल सबमिट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, इस प्रकार आपका जो फॉर्म है वो फाइनल सबमिट होता है और इस प्रकार बताया भी गया है कि आपका एप्लीकेशन सफलतापूर्वक सबमिट हो चुका है। आपकी जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है उसके पास अप्रूवल के लिए ये चला जाता है। किस डेट को आप फॉर्म को सबमिट किए हैं वो डेट भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। अगर आपको इसमें कोई भी एडिट करना है तो ऑप्शन भी मिलता है एडिट सोलर एप्लीकेशन रिक्वेस्ट का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है सब्सिडी का पैसा लेना है, उसके लिए बैंक की डिटेल भी सबमिट करनी है, तो सबमिट बैंक डिटेल वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले बताना है कि आपका जो अकाउंट है किस बैंक में है, उसका आईएफएससी कोड क्या है, अकाउंट किनके नाम से है और अकाउंट नंबर क्या है वो बताएंगे। आपके पास या तो कैंसिल चेक या पासबुक या ई स्टेटमेंट होगा उससे आप यहाँ पर अपलोड करेंगे, जो पीडीएफ फॉर्मेट जेपीजी में होगा, दो एमबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसे अपलोड करने के बाद आप रिमार्क में कुछ चाहे लिखना तो लिख भी सकते हैं। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है सबमिट टू MNRE, जिस पर क्लिक करना है। अब आपने दूसरे स्टेप को भी कंप्लीट कर लिया है, बैंक की भी डिटेल दे दिया है। आप चाहे तो इसका प्रिंट ले सकते हैं। देखिए एक ऑप्शन मिलता है एप्लीकेशन एक्नॉलेजमेंट का, जिस पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने आपका एप्लीकेशन का एक्नॉलेजमेंट आएगा, जिसमें आपकी तमाम जानकारी इसमें दी गई होगी। अब इस प्रिंट आउट में भी लिखा हुआ है कि आपका एप्लीकेशन जो है सबमिट हो चुका है। जो भी आपकी कंपनी होगी जो इलेक्ट्रिसिटी देती है उस कंपनी के पास चला जाता है। जैसे ही वो अप्रूवल करती है उसके बाद जो इंस्टॉलेशन की प्रक्रिया है आपके घर पर आकर वो करती है। बाकी आपको कितना सब्सिडी मिलेगा उसके बारे में भी जानकारी ले सकते हैं। एक ऑप्शन मिलता है डाउनलोड ई टोकन का, जिस पर आपको क्लिक करना है, जिसमें आपको बताया भी गया है कि आपने जो है वन के बी किलो वाट वाला जो सोलर रूफटॉप है उसके लिए आप अप्लाई किया, आपने तीन के बी वाला के लिए किया होगा, तो अलग अलग हो सकता है। सब्सिडी अमाउंट भी आपको यहाँ पर बताए गए हैं। बाकी की कुछ जानकारी जैसे आपका टोकन आईडी मिलता है, ये सब जानकारी आप सुरक्षित रखेंगे। अब इसके लिए solar panel लगाने के लिए जो भी रजिस्टर्ड वेंडर है उसका डिटेल आप चाहे तो खुद से भी चेक कर सकते हैं, आप उनसे लगवा सकते हैं। एक ऑप्शन मिलता है व्यू रजिस्टर वेंडर का, जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, यहाँ पर देखेंगे इतने सारे वेंडर है, जैसे वेंडर का नाम देखने को मिलता है, उनका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी मिलता है। आप चाहे तो उनका जो है प्रोफाइल भी देख सकते हैं, या आप उनसे कॉल कर कर भी आगे की जानकारी आप समझ सकते हैं, या आप चाहते हैं वो आपसे कांटेक्ट करें तो यहाँ पर जिन वेंडर से भी आप चाहते हैं अपना solar panel लगवाना, उनके सामने आपको जो है कॉन्टैक्ट मी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, वो वेंडर आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। या आप चाहे जो भी वेंडर से अपना ये सोलर रूफटॉप लगवाना तो यहाँ से आप खुद से भी सिलेक्शन कर सकते हैं। यहाँ पर जाकर उससे सिलेक्शन कर कर सबमिट कर देंगे, वो वेंडर आपका सिलेक्टेड हो जाता है। बाकी आपका फॉर्म जो है अप्रूवल के लिए चला जाता है। जैसे ही ये कंप्लीट होता है फिर आपका वर्क जो है स्टार्ट होगा। उसके बाद आपका सोलर रूफटॉप जो है आपके घर पर इंस्टॉलेशन होगा। उसके बाद आपके घर पर इंस्पेक्शन होगा, मतलब जांच प्रक्रिया होगी कि किस प्रकार आपका काम हुआ है। उसके बाद प्रोजेक्ट कमीशनिंग की प्रक्रिया होगी, फिर आपका जो भी सब्सिडी होगा वो रिक्वेस्ट चला जाएगा। फिर आपके जो खाता होगा जो आपने दिए होंगे उसमें आपकी सब्सिडी की राशि जो है मिल जाती है। देखिए ये लगाने के लिए जो भी आपको राशि अभी बताई गई है जितना भी, तो ये राशि अभी आपको खुद से लगाना होगा। ये पूरी प्रक्रिया होने के बाद ये सब्सिडी आपके खाते में लौटाई जाती है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो ये प्रक्रिया है PM Surya Ghar muft bijli yojana का बेनिफिट लेने का।
दोस्तों अभी आपने देखा, मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया कि कैसे PM Surya Ghar muft bijli yojana के लिए आपको आवेदन करना है। आशा और उम्मीद करता हूं आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो इस video को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। कहीं भी कोई डाउट है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।